Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी easy quick hairstyle summer के लिए। गर्मियां आ, आ चुकी हैं तो अब हम लोग को चाहिए summer hairstyle, तो मैं लेकर आ गई हूँ आप लोग के लिए summer hairstyle. बहुत ही ईजिली हम बना लेंगे और एवरीडे hairstyle है। जैसे हम लोग गर्मियों में चाहते हैं कि कम से कम hairstyle टूल्स की मदद से हम ज़्यादा से ज़्यादा अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की hairstyle बना लें, तो आज मैं सिर्फ एक रबर बैंड एंड एक Clachar की मदद से बताऊंगी आप लोग को सारे hairstyles. तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। गाइज इस channel को जैसे सपोर्ट कर रहे हो प्लीज़ सेकंड channel पर ही मेकअप ट्यूटोरियल्स की वीडियोज आपको वहाँ पे मिलेंगी and insta I D Preet Tiwari twenty four है, तो प्लीज़ वहाँ पे भी जाइएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इजी एंड क्विक आसान hairstyle गर्मियों के लिए। तो सबसे पहला जो hairstyle है, गर्मियों में हम लोग अक्सर चाहते हैं कि हमारे फेस पे बाल ना आए, तो मैं अपने hairstyle पे बाल बता hairstyle बताती हूँ अपने बालों पे। गाइस मेरे बालों का टेक्सचर ही ऐसा है कि वॉल्यूम दिखती है बट होती नहीं। हमारे बाल जैसे दो तीन टाइप्स के होते हैं, जैसे एक तो बहुत ज़्यादा कर्ली, एक बहुत ज़्यादा स्ट्रेट एंड एक जो मीडियम होते हैं, ना तो बहुत ज़्यादा कर्ली ना ही बहुत ज़्यादा स्ट्रेट। तो मीडियम वाले हेयर है मेरे। आ, ये ना तो मतलब बहुत कम भी वॉल्यूम पे बहुत घने दिखते हैं, उस टाइप का टेक्सचर है मेरे बालों का। बट पोनी बनाओ या फिर जूड़ा बनाओ तो बहुत कम दिखते हैं। तो इस टाइप का हेयर है। तो मैं अपने बालों पे भी अक्सर जो भी hairstyle करती हूँ वो आप पतले हल्के बाल हैं तो भी ट्राई कर सकते हो। और एक मैं आ, किसी ने मुझे कमेंट किया था, मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा अभी डियर, तो आपका कमेंट था कि आगे से बाल बहुत ज़्यादा झड़ चुके हैं, गंजापन आ रहा है, उसके लिए आपको hairstyle चाहिए। तो डियर गंजापन अगर आ चुका है बालों में, सबसे पहले आप कोल्ड ड्रिंक अवॉइड कीजिए, तला भुना थोड़ा सा कम खाइए, मिर्ची कम खाइए, पानी बहुत ज़्यादा पीजिए एंड हो सके तो ट्रीटमेंट ले लीजिए। अदरवाइज़ फिर भी कोई क्विक आपको पार्टी फंक्शन है और आपका हेयर बहुत भद्दा दिख रहा है तो मार्केट में बहुत सारी हेयर एसेसरीज अपलो अवेलेबल है, तो आप फ्रंट हेयर के लिए छोटे छोटे हेयर एसेसरीज आती हैं वो ट्राई कर सकते हो और अपने फ्रंट हेयर पे वॉल्यूम क्रिएट कर सकते हो, अपना कोई भी hairstyle ट्राई कर सकते हो। ओके, तो चलिए हो सकेगा तो मैं आपको करके भी दिखा दूंगी किस तरीके से करना चाहिए। hairstyle स्टार्ट करते हैं। जो हमारा फर्स्ट hairstyle होगा, जो कि मैं हमेशा बनाती हूँ, वो बता रही हूँ मैं सबसे पहले आपको। गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो आपको हाई बन चाहिए होगा, हमेशा बालों को हाई पे बना के रखिए। आप अगर कॉलेज गर्ल हो, मीडियम लेंथ हेयर है एंड आपको हाई पोनी टेल चाहिए, आपकी पोनी टेल हाई नहीं बनती है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से सिंपल पोनी बना लेनी है। थोड़ा सा बालों का हाफ मान लीजिए, हाफ ले लीजिए आप, हाफ हेयर लेके इस तरीके से अपर के अपर के ऊपर से, सॉरी ऊपर की तरफ इस तरीके से लेना है एंड हाफ रबर बैंड को इस तरीके से पकड़ते हुए Clachar ऐड कर देना है।
Clutcher आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हो एंड क्लचर Clachar को पूरा इस तरीके से हाइड कर देना है। और इस तरीके से अगर आप पोनी बनाते हो तो ये काफ़ी स्टाइलिश लगता है एंड दिखने में भी काफ़ी अच्छा दिखता है, यूनिक दिखता है और क्विक बन जाता है। तो आप ये ट्राई कर सकते हो, कॉलेज गर्ल्स हो तो गर्मियों में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। अगर आपके बाल मेरे से भी छोटे हैं, मतलब शोल्डर लेंथ है, तो भी ये hairstyle काफ़ी अच्छा दिखेगा। और कहीं से भी आपका Clachar दिखता नहीं है, जिससे कि आ, कुछ एक्स्ट्रा दिखे बालों में और फ्रंट से कुछ इस तरीके का लुक आएगा। तो ये हमारा फर्स्ट hairstyle हो गया गर्मियों के लिए, कॉलेज गर्ल्स के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। सेकंड में आपको क्या करना है, सेकंड hairstyle में आपको Clachar को निकाल देते हैं। Then जो हमारी पोनी टेल है उसको और ज़्यादा हाई ले आते हैं। यहाँ पे एकदम क्विक इजी है, बहुत आसान hairstyle है, तो कोई भी इसको ट्राई कर सकता है। अब आपको सिंपली ट्विस्ट करना है बालों को, ज़्यादा ट्विस्ट नहीं करना, टाइटली नहीं बनाना है, सिंपली इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से ट्विस्ट ट्विस्ट करना है। Then rubber band के चारों तरफ लपेट देना है। और आप चाहो तो you pin से भी इसको सिक्योर कर सकते हो, चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पे बीच में सेंटर में Clachar ऐड कर दो। और ये आपका क्विक इजी बन बन के रेडी हो गया। एवरी डे के लिए भी अच्छा है। आप शॉपिंग करने जा रहे हो, मार्केट जा रहे हो, गर्मियों का सीज़न है, आपको बालों से इरिटेशन होता है, गर्दन पे आते हैं हेयर, तो, तो आप ये hairstyle ट्राई कर सकते हो। तो है ना, बहुत ही आसान first and second hair style quickly आप बना लोगे। तो चलते हैं थर्ड hairstyle की तरफ। थर्ड hairstyle में आपको क्या करना है, रबर बैंड को साइड रख देंगे। ओनली Clachar से आपको, अगर सिर्फ Clachar है आपके पास और आपको समझ भी नहीं आ रहा कि कौन सा hairstyle करें, तो आप इस तरीके से बना सकते हो। अगर आप चाहते हो आपका बालों का जो फेस का जो लुक है वो बहुत ज़्यादा फ्लैट ना दिखे, तो आप थोड़े से फ्लिक्स कट कर सकते हो। फ्लिक्स कट कैसे करने हैं घर पे अपने को अपने हाथों से, उसकी वीडियो मैं डाल दूँगी। इस तरीके से सिंपली ट्विस्ट करना है बालों को। गर्मियों में ये सारे hairstyle बहुत बेस्ट रहेंगे, इजी हैं, तो आप आराम से बना लोगे। इस तरीके से बनाना है। Then इस तरीके से अपर की तरफ पुल करना है, जिससे कि हमारे फ्रंट का जो लुक है वो भी अच्छा दिखे। एंड Clachar को ऐड कर देना है, बैक में ऐड कीजिए चाहे फ्रंट में। ये देखिए कितना इजी है और काफ़ी अच्छा दिखता है ये वाला hairstyle हमारा, और स्टाइलिश भी लगता है। लेयर्स कट होंगे तो आपका लुक और भी ज़्यादा अच्छा दिखेगा। इस तरीके से खींच के आप बालों को थोड़ा सा पफ पफ का लुक भी दे सकते हो। तो ये हमारा थर्ड hairstyle हो गया, जो कि गर्मियों के लिए बेस्ट बेस्ट रहेगा। चलते हैं फोर्थ hairstyle की तरफ। फोर्थ hairstyle में कई बार हम लोग साड़ी पहन रहे हैं बट हमको हेयर नहीं चाहिए कि हमारे फेस पे गर्दन पे आए, तो आप सिंपली अपने बालों को एक सिल्क लुक दे सकते हो। फ्रंट की बीच की मांग निकाल लीजिए। क्विक Easy hairstyle है गाइस सारे।
इस तरीके से करिए। ओनली वन क्लचर से आप बना लोगे ये भी hairstyle. और ऐसे हाथ को नीचे की तरफ से लेके जाइए, ऐसे खींचिए। Then ये जो हमारा लास्ट वाला पॉइंट है इसको राउंड राउंड लपेट दीजिए। Then ये सारे हेयर को इसके ऊपर से ऐसे ले आइए। ओके, अब इसमें आप क्लचर ऐड कर दीजिए सेंटर में। और ये साड़ी के लिए क्विक Easy hairstyle हमारा रेडी हो गया है। फोर्थ hairstyle. पांचवें hairstyle में क्या करना है, थोड़ा और स्टाइलिश लुक चाहिए तो बस आप क्लचर के ऊपर से इस तरीके से जो हेयर थे उनको ले आना है। I hope कि आपको क्लियर दिख रहा होगा इस। और क्लचर को अच्छे से हाइड कर देना है। ओनली वन क्लचर से ये भी hairstyle है तो काफ़ी अच्छा दिखेगा। इसको पूरा अच्छे से क्लचर को हाइड कर दिया। एंड वाला पार्ट अगर बेकार लग रहा है तो इसमें आप क्लचर में ही इसको अंदर की तरफ कर दीजिए। तो ये देखिए कितना प्यारा hairstyle लग रहा है। तो ये दोनों hairstyle साड़ी पे काफ़ी अच्छे लगेंगे। ओनली वन क्लचर से बना लोगे, क्विकली इजी बनाना है, फटाक से आपको बनाना है, कहीं जाना है आपको टाइम नहीं है या फिर hairstyle टूल्स नहीं है बहुत ज़्यादा, तो आप ये hairstyle करके आराम से कहीं भी जा सकते हो। तो ये हमारा पांचवा hairstyle कंप्लीट हो गया और साड़ी के लिए बेस्ट रहेगा, आप ट्राई कर सकते हो। ओनली वन क्लचर से बन जाएंगे। तो चलते हैं छठे hairstyle की तरफ। तो छठे hairstyle के लिए पहले इस वाले hairstyle को ओपन करना पड़ेगा। ईजिली ओपन भी हो जाता है, ऐसा नहीं है कि बाल आपके फंसेंगे या फिर कहीं से दिक्कत होगा। आपको क्लचर को ओपन करना है और अपने हेयर, हेयर को ओपन कर लेना है। सॉरी, तो ये निकल गया। अब हम लोग चलते हैं छठे hairstyle की तरफ। छठे hairstyle में आपको क्या करना है, सिंपली अपने बालों को एक पोनी बना लेनी है। ये hairstyle भी साड़ी पे काफ़ी अच्छा दिखेगा। इस तरीके से। ओके, इस तरीके से लूज पोनीटेल बनानी है एक। Then थोड़ा सा लूज करना है बालों को, इस तरीके से होल करना है। Then ponytail को नीचे की तरफ से ले आना है और इसको टाइट कर देना है, जिससे कि हमारा रबर बैंड है वो दिखे नहीं। अब क्या करना है, आपको इस तरीके से क्लचर को उल्टा इस तरीके से लगा देना है। ओके, I hope कि अच्छे से दिख रहा होगा। इस, इस तरीके से लगा देना है। Then ऊपर की तरफ लेके जाएंगे, जितना स्पेस चाहिए आपको उतना ले लीजिए, इस तरीके से खींचते हुए, और सारे बालों को नीचे की तरफ ले लीजिए और क्लचर को ओपन करके सिंपली यहाँ पे अटैच कर दीजिए।
एक सेकेंड गाइस, इस तरीके से हमने लगाया है। थोड़ा सा खींचेंगे इसको और इस तरीके से अंदर की तरफ ट्विस्ट कर देंगे इसको और सिंपली क्लचर को ऐड कर देंगे स्कैल्प के हेयर के साथ। और ये हमारा बहुत ही सुंदर सा पतले हल्के बालों में बिग सा hairstyle बन के रेडी हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा साड़ी के साथ, सूट के साथ आप ये ट्राई कर सकते हो। देखिए कितना स्टाइलिश लग रहा है और क्विकली बन जाएगा, इजी है बहुत ही। तो ये भी ट्राई कर सकते हो गर्मियों में। ये वाला hairstyle भी काफ़ी स्टाइलिश लगेगा एंड आपका हेयर लुक भी बहुत अच्छा दिखेगा और क्विक बन जाता है। तो ये हमारा छठा hairstyle हो गया। चलते हैं सातवें hairstyle की तरफ। तो सातवें hairstyle में आपको क्या करना है, पहले अपने बालों को ईयर टू ईयर पार्टिंग करेंगे इस तरीके से। बाकी सारे हेयर को, बैक साइड के हेयर को एक पोनी बना लेंगे। हाई लो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कैसा चाहिए hairstyle. तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा हाई बना रही हूँ। ओके, अब जो इस साइड के हेयर हैं इनको सिंपली चोटी बना लेनी है एक। गाइस आप लोग को अगर सेल्फ hairstyle चाहिए तो आप सेल्फ के लिए कमेंट कीजिए, बट व्यूज ना गिरे इसका ध्यान रखिए। आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। अभी तक आप लोगों ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया, उम्मीद करती हूँ कि आगे भी आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे मुझे। इस तरीके से गूँथेंगे, इतना गूँथेंगे कि हमारी हमारी जो चोटी है वो रबर बैंड तक आ जाए और इसको रबर बैंड के चारों तरफ इस तरीके से लपेट देंगे। देन सेकंड साइड से भी सेम इसी तरीके से करना है। ये वाला hairstyle भी बहुत प्यारा लगता है एंड क्विकली बन जाता है। तो ये हमारा सातवां hairstyle है।
पूरा चोटी को एंड तक गूँथिए, जहाँ तक कि आपका रबर बैंड है वहाँ तक, पोनी टेल का जो रबर बैंड है वहाँ तक गूँथेंगे और इस तरीके से पोनी टेल के ऊपर से इसको लपेट देंगे और एंड वाला पार्ट जो है वो रबर बैंड के अंदर से इंसर्ट कर देंगे। और ये हमारा सातवां hairstyle हो गया। रबर बैंड थोड़ा सा पतला लीजिएगा तो अच्छे से हाइड हो जाएगा। तो कितना प्यारा लग रहा है, क्विक है, बहुत जल्दी आप बना लोगे। एंड में आपको क्या करना है, सिंपली बालों को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है, देन ट्विस्ट कर लेना है आपस में। इस तरीके से पूरा ट्विस्ट करना है एंड तक। ओके, इस तरीके से करने के बाद से आपको सारे बालों को सिंपली पोनी टेल के ऊपर से इस तरीके से लपेट देना है और ये आपका बन बन के रेडी हो गया। क्लचर ऐड कर दीजिए। तो ये हमारा आठवां hairstyle कंप्लीट हो गया summer के लिए, गर्मियों के लिए। ये भी काफ़ी अच्छा लगता है, साड़ी पे भी जाएगा एंड आप इसको सूट के साथ भी बना सकते हो। तो चलते हैं नौवें hairstyle की तरफ। नौवें hairstyle के लिए पहले इस hairstyle को ओपन कर लेते हैं। और जो नौवां hairstyle है वो मेरा बेस्ट हेयर, मतलब फेवरेट hairstyle है। मैं हमेशा ऐसे ही बना के कहीं भी चली जाती हूँ। मुझे बहुत इजी लगता है, फटाक से बन जाता है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। सिंपली अपने सारे बालों को एक हाई पोनी टेल बनानी है, हाई पोनी टेल, बिल्कुल भी लो नहीं करनी है। इस तरीके से बिल्कुल जो आपका ईयर है एकदम सेंटर में, यहाँ पे आपको हाई पोनी टेल बना लेनी है। जितना हाई आप बना लोगे उतना अच्छा लुक आएगा आपके बालों का। तो ये देखिए इस तरीके से बना लिया। अगेन आपको लूज करना है बालों को, इस तरीके से फिंगर इंसर्ट करना है और इस तरीके से एक हॉल बना लेना है और रबर बैंड को अंदर की तरफ इंसर्ट कर देना है और इसको खींच लेना है, टाइट कर लेना है। ओके, अब अगेन आपको सारे बालों को दिख रहा है आपको? इस तरीके से लेके आना है। बैक साइड में घूम जाती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। रबर बैंड हाइड होता हुआ रहना चाहिए। और इस तरीके से सारे बालों को अंदर की तो नौवें hairstyle में आपको इस तरीके से करना है। ट्विस्ट करने के बाद से आ, सारे हेयर को ऐसे रखना है। देन ऊपर की तरफ से लेके आएंगे। I hope कि क्लियर दिख रहा होगा इस। अब यहाँ के जो हेयर है इसको सिंपली अंदर की तरफ इस तरीके से रखेंगे और क्लचर को इस तरीके से अंदर की तरफ से लेके जाएंगे ताकि ऊपर से जो हमारा हेयर है वो क्लियर दिखे। और इस तरीके से क्लचर को हाइड कर देंगे। और ये जो hairstyle है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्टाइलिश दिखता है, बहुत ईजिली बना लोगे और पार्टी वगैरह में भी ट्राई कर सकते हो। इस तरीके से आगे की तरफ पुल आउट करके आप बैक में एक यू पिन भी लगा सकते हो। तो ये है इसका फाइनल लुक। नौवे hairstyle का बैक से कुछ इस तरीके का दिखेगा, साइड से ऐसा दिखेगा और फ्रंट से ऐसा दिखेगा। तो I hope कि ये hairstyle पसंद आई हो। और जो दसवां hairstyle है बहुत ही ईजी है, क्विक है, बहुत फटाक से आप बना लोगे। तो चलिए वो भी hairstyle आपके साथ शेयर करती हूँ। और कहीं भी जाना हो तो आप फट से तैयार हो जाओगे उस उस hairstyle के साथ। तो पहले इस वाले hairstyle को ओपन करते हैं, क्लचर को निकाल लेंगे और जो हमारी पोनी टेल का hairstyle हेयर है उसको अपनी जगह पे ले आते हैं। एक बार पोनी टेल को खोल लेते हैं क्योंकि हमने इसको ट्विस्ट किया था तो बहुत अजीब सा हेयर हो गया था। दसवां hairstyle बहुत इजी है, क्विक है, फटाक से आप बना के कॉलेज, ऑफिस या फिर कहीं भी जा सकते हो। रबर बैंड को इसमें बहुत ज़्यादा ऊपर लगाएंगे, यानी कि एकदम सेंटर में, ठीक है। अब आपको करना है, अगर आपके बाल बहुत छोटे हैं, पतले हैं, तो आपको करनी है इसमें बैक कॉम्बिंग, जिससे कि आपका जो बन है वो थोड़ा सा बड़ा बने। बहुत ज़्यादा बैक कॉम्बिंग मत कीजिएगा, इतना काफ़ी है आपके बन को अच्छा दिखाने के लिए। एकदम सेंटर से लेके जाएंगे, एक्स्ट्रा हेयर को अंदर की तरफ इंसर्ट करते हुए इस तरीके से रख के आप इसको चाहो तो यूपिन से सेट कर लोगे। पार्टी वगैरह में बनाना है ये hairstyle तो यूपिन से सेट कर लीजिएगा। इस hairstyle का एक वीडियो पहले भी अपलोड किया था, लेकिन फ्रंट के hairstyle के साथ। और यहाँ पे मैं Clachar ऐड कर दे रही हूँ क्योंकि हमको यहाँ पे डेली के लिए hairstyle चाहिए, एवरीडे hairstyle है। गर्मियों में जो हम लोग एवरीडे hairstyle बनाते हैं बहुत कम hairstyle टूल्स की मदद से, तो आप ये सारे hairstyle ट्राई कर सकते हो। तो इसका लुक कुछ इस तरीके का है। तो आपको सबसे ज़्यादा कौन सा hairstyle पसंद आया, कौन सा hairstyle सबसे अच्छा लगा और कौन सा इजी लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और भी इस तरीके की hairstyle देखने के लिए मुझे सपोर्ट करते रहिए, सेकंड channel पे भी ज़रूर जाइए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you, bye.